नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश शर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल DIGITALDEVBHOOMI में। तो दोस्तों, उत्तराखंड में महिला home guard के फिजिकल की लेटेस्ट डेट आ चुकी हैं, जिसमें चंपावत की मैंने आपको बता दी है और अल्मोड़ा की भी आ चुकी है और साथ ही रुद्रप्रयाग में फिजिकल ऑलरेडी चल रहे हैं और उधम सिंह नगर के भी कंटिन्यू है एक महीने पहले से ही। तो आज देखिए इसमें जो है फॉर्म रिजेक्ट किए गए हैं। अपना ज़िला आप चेक कर सकते हैं, अपना नाम चेक कर सकते हैं और छियालीस सौ कैंडिडेट्सों के यहाँ पे selection मतलब फिजिकल के लिए selection हुआ है और साथ ही जो 500 प्लस ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनका फॉर्म को रिजेक्ट किया गया है। पूरी जानकारी जानते हैं इस वीडियो में, सिलेक्टेड डेटा और अनसिलेक्टेड डेटा। आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अल्मोड़ा जनपद की जो सिलेक्टेड लिस्ट थी उसके बारे में मैंने कल ही विचार कर लिया है और उसके लिए मैंने पीडीएफ फॉर्मेट बता दिया कि आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। फिर भी मैं आपको आज इस वीडियो में बता भी दूंगा। देखिए, दो सौ पचहत्तर अभ्यर्थियों को अल्मोड़ा कैंडिडेट्स जो है, अल्मोड़ा के जो अभ्यर्थी हैं उनको बुलाया गया है। दो सौ पचहत्तर जो है एक दिन में भर्ती स्थल रिजर्व पुलिस लाइन अल्मोड़ा में पहुंचना है। यह प्रातः सात बजे आपको समय दिया गया है और आपको वो सारे दस्तावेज़ ले जाने होंगे जो आपने आवेदन फॉर्म में संलग्न करे थे। ठीक है, ये मैंने कितनी बार बताया है। देखिए, सोलह से स्टार्ट होंगी और ये तीस तक चलने वाली हैं। तो आप यहाँ पर अपना डेट शीट देख सकते हैं कब आपका रोल नंबर है। किसी प्रकार का admit card आउट नहीं किया जाएगा। admit card आपका ये टोकन नंबर ये दिख रहे हैं ना आपके यहाँ पे, क्रम क्रम संख्या जो दिखेंगी अभी बताऊंगा मैं आपको। ये तो खैर एक डेट हो गई कि कितने आपका ये चौदह तारीख, चौदह दिन तक आपका ये रहने वाला है, चौदह दिवसीय रहेगा। इसके लिए आप होमगार्ड्स अल्मोड़ा उनकी एक फेसबुक पेज है, वहाँ पे जाके भी आप चेकआउट कर सकते हैं, या फिर आप DIGITALDEVBHOOMI मेरा वो है टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं सिलेक्टेड और रिजेक्टेड। ठीक है, रिजेक्टेड के बारे में बहुत सारा क्वेश्चन पूछा गया था कि रिजेक्टेड डेटा भी दीजिए। डेटा अभी सफिशिएंट नहीं था, अब डेटा आ चुका है, मैं आपको दे दूंगा। ठीक है, सेलेक्टेड डेटा और रिजेक्टेड डेटा को यदि आप चेकआउट करना चाहते हैं तो आप DIGITALDEVBHOOMI मेरा टेलीग्राम चैनल है, वहाँ के जाके चेकआउट कर सकते हैं। कल मैंने यहाँ पे डाला है पीडीएफ फॉर्मेट, जिसमें पाँच हज़ार प्लस अभ्यर्थियों का फिजिकल होना सुनिश्चित किया गया है। तो मैं आपको बता देता हूँ पीडीएफ फॉर्मेट ये है, इसको आपने इंस्टॉल कर देना है। मैंने पहले से ही इंस्टॉल किया हुआ है। मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे कितने कैंडिडेट्स आप फिजिकल के लिए उपस्थित रहने वाले हैं। जैसे कि ये जो पीडीएफ फॉर्मेट है काफ़ी लंबी है और द्वितीय चरण वालों की सबसे बड़ी भर्ती जो है अल्मोड़ा जनपद की होने वाली है। इसमें जो है आपके सारे डेटा को रखा गया है। इसमें ये एक एक्सेल सीट है, एक्सेल सीट को आप ले सकते हैं। आप इसे टेलीग्राम चैनल पर जाके जा सकते, वहाँ से डायरेक्टली ले सकते हैं। देखते हैं कितने कैंडिडेट्सों का यहाँ पे फिजिकल होना सुनिश्चित किया गया है अल्मोड़ा जनपद का। तो लगभग मुझे मान के चलिए कि ये छियालीस सौ से ऊपर होने वाले हैं। एक बार देख लेते हैं कितने हैं। ठीक है, तीन सौ चौंतीस काफ़ी ज़्यादा होता है, तो हज़ार तक पहुंच चुका है।
अब देखते हैं कि कितने होंगे। आपको ये याद होना चाहिए कि यहाँ पे कंपटीशन बहुत ज़्यादा होना होना होगा क्योंकि इकतीस पोस्ट हैं और लगभग forty six thousand forty six यहाँ पे सौ आपके क्या भरे गए हैं, आवेदन फॉर्म भरे गए हैं। तो यहाँ पे आपको बेस्ट परफॉर्मेंस देना होगा। प्लस में आपके पास जितने भी खेल संबंधी एनसीसी, एनएसएस, स्काउट संबंधी जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपके पास हैं वो सारे आपको भर्ती स्थल पर ले जाने होंगे। जैसे कि स्कूटी और बाइक का यदि आपके पास लाइसेंस वगैरह है तो वो हल्की ड्राइविंग लाइसेंस में आएगा, तो यदि आपके पास है तो आपको तीन नंबर मिलेगा और स्काउट में आपको तीन नंबर मिलेंगे। यदि आपके पास एनसीसी या फिर एनएसएस बी सर्टिफिकेट या फिर ए सर्टिफिकेट है तो आपको तीन अंक दिए जाते हैं। और यदि आपके पास एनएसएस सर्टिफिकेट है तो आपको यहाँ पर सी लेवल का है ना, तो सी लेवल में आपको पाँच में से पाँच अंक दिए जाएंगे। ठीक है, यदि आप home guard आश्रित से संबंधित हैं तो आपके पास उसका एक प्रमाण पत्र होगा, उस प्रमाण पत्र को भी आपको भर्ती स्थल पर ले जाना होगा। ठीक है, और साथ ही यदि आपने दसवीं करी है, बारहवीं करी है और ग्रेजुएशन करा है, पोस्ट ग्रेजुएशन करा है, ये सारे आपको दस्तावेज ले जाने होंगे। यदि आपने ग्रेजुएशन किया है तो आपको टेन मार्क्स दिए जाते हैं, यदि आपने बारहवीं करी है तो आपको नाइन मार्क्स दिए जाएंगे, यदि आपने टेंथ किया है तो आपको आठ मार्क्स दिए जाएंगे। ठीक है, इस तरह से यहाँ पे अंकों का कंट्रीब्यूशन किया गया है, क्योंकि नियमावली में चेंज किया गया था। पिछली बार जो भर्ती हुई थी उसमें लिखित परीक्षा हुआ करती थी, लिखित परीक्षा में सुलेख या फिर सुलेख या फिर श्रुति लेख होता था, जिसमें आपसे लिखवाया जाता था, कुछ कठिन कठिन नाम लिखवाए जाते थे, उसके द्वारा आपका selection होता था। लेकिन इस बार जो नियमावली थी उसमें डॉक्यूमेंट के रिगार्डिंग या डॉक्यूमेंट के आधार पर आपको भर्ती की जानी सुनिश्चित किया गया है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर पैंतालीस सौ से तो ऊपर चले गए हैं, सैंतालीस सौ भी हो चुके हैं। तो एक बड़ी भर्ती देखने को मिल सकती है। मात्र इकतीस पोस्ट हैं, पाँच हज़ार से भी ऊपर हो चुके हैं। तो इसमें जो है ये पूरा डेटा है, इसमें सिलेक्टेड सिलेक्टेड जो है वो आपको सिलेक्टेड वो हो जाएंगे जो छट जाएंगे, क्योंकि इक्यावन सौ छप्पन अभ्यर्थी हैं टोटल मिला के। इसमें से नाम जो रिजेक्ट है उसके बारे में बताऊंगा कि आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। ठीक है, डाउनलोड आप यहीं से करेंगे, कहाँ से, DIGITALDEVBHOOMI जो आपका टेलीग्राम चैनल मैंने बताया आपको, वहाँ पे जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ये बड़ी पीडीएफ है, ठीक है, यहाँ से आप जाके आप चेकआउट करें और फिर रोल नंबर देखें कि आपका किस डेट में आपका क्या है फिजिकल है, वो आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये सारे जो फॉर्म है ना, ये सारे आपके निरस्त फॉर्म है, जैसे कि लिखा है महिला home guard भर्ती हेतु प्राप्त आवेदनों के सापेक्ष निरस्त किए गए आवेदनों की सूची जनपद अल्मोड़ा। ठीक है, इसमें सबसे पहले नाम लिखा होता है, करना होता है आपका क्या होता है, क्रम संख्या होती है, उसके बाद रोल नंबर होता है, रोल नंबर नौ इसमें है कस, कशिश आर्य है, उनका पति का नाम या फिर पिता का नाम जगदीश चंद्र आर्य है और दस दस दो हज़ार तेईस की इनकी है। अभ्यर्थी पुरुष अभ्यर्थी हैं ये, ठीक है। तो इसलिए इनका फॉर्म क्या है, रिजेक्ट किया गया है स्थायी प्रमाण पत्र नैनीताल का होने के कारण। और उसके बाद आवेदन पुरुष पुरुष पुरुष, ठीक है, स्थायी निवास प्रमाण पत्र ना होने के कारण या फिर नैनीताल का होने के कारण आवेदन के लिए स्थायी प्रमाण पत्र संलग्न नहीं है। तो ये देखिए इस प्रकार स्थायी निवास प्रमाण पत्र जिसने नहीं लगाया होगा उसका फॉर्म रिजेक्ट किया गया है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये भी आपकी करीबन बीस प्लस पेज हैं और इसमें पाँच सौ बारह कैंडिडेट्स हैं जिनका फॉर्म रिजेक्ट किया गया है। ये पीडीएफ फॉर्मेट भी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, DIGITALDEVBHOOMI, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ से आप डायरेक्टली इंस्टॉल कर सकते हैं सिलेक्टेड एंड रिजेक्टेड। ओके, तो इस तरह से आपको ये भर्ती स्थल पर पहुंचना होगा और आपको जल्दी पहुंचना है, सात बजे आपको भर्ती स्थल पर पहुँच जाना है, ठीक है। किसी भी प्रकार की जानकारी यदि आप home guard physical के संबंध में पाना चाहते हैं तो आप निश्चिंत होकर कमेंट्स में अपना प्रश्न पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपका आंसर देने की कोशिश करूंगा, ठीक है। और पिथौरागढ़ का आज अपडेट होना था, अभी अपडेट होने हुआ नहीं है। पिथौरागढ़ जनपद का आपको आ, शाम तक देखने को मिल सकता है, ठीक है। साथ ही एक और बात आपको याद रखना है कि इसमें आपको फिजिकल पर ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि ज़्यादा डॉक्यूमेंट के रिगार्डिंग थर्टी मार्क्स आपके जो हैं फिजिकल में है। फिजिकल में आप जितनी कोशिश कर सकते हैं कर लो, क्योंकि इसमें तीस में से तीस में से आप तीस मार्क्स गेन कर लेंगे तो आप एक सेफ स्कोर में हो जाओगे। उसके बाद यदि आपने ग्रेजुएशन भी कर रखा है और साथ ही कुछ स्कूल में या फिर राज्य स्तर पर, जिला स्तर पर आप खिलाड़ी हैं, तो आप एक सेफ स्कोर में आ जाओगे फोर्टी फाइव पे, ठीक है। क्योंकि इसकी जो कट ऑफ जाएगी वह फोर्टी फाइव या फिर फिफ्टी के मध्य ही जा रही है, इससे कम नहीं हो रही है। जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसलिए आपको मेहनत करनी होगी।